सो हे एवरीवन, तो स्वागत है तुम लोगों का आपके चैनल पे जिसका नाम है Alpha Trading. और आज तुमको एक जिगजैग की बढ़िया सा स्ट्रैटेजी बताते हैं जिसको यूज़ यहाँ पे नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पे जो भी बता रहे हैं तुमको वो यहाँ पे यूज़ नहीं होगा, वो लाइव करेंसी पे यूज़ करना है। और उसके पीछे का रीज़न भी बता देता हूँ, क्योंकि Tradingview में तुमको अगर स्ट्रैटेजी बता रहे हैं और quotex के अंदर नहीं चल रही है, इसका मतलब कि otc market available है, अदरवाइज अभी लाइव मार्केट पे भी दिखा देता। तो देखो, तुम्हारा सबसे पहला काम क्या रहता है जब भी तुम ऐसे एंटर करते हो मार्केट में, सब सबसे पहला काम क्या रहता है तुम्हारा कि मार्केट चेकआउट करो, लेकिन तुमको दिख जाता लाइव अकाउंट और वहाँ से सीधा बड़ा अमाउंट का ट्रेड लेना। और ऐसे ही मेरी तरह आप सीधा इसकी, मैं तो पाँच सेकंड की ट्रेड ले रहा हूँ, लेकिन मे बी शायद तुम लोग ज़्यादा ट्रेड लो, ज़्यादा पैसों की ट्रेड लो और इस तरीके से लॉस खा जाते हो। सीधा आए, सीधा ट्रेड की चले गए और अपना अमाउंट लॉस कर गया। और इसी वजह से जो ये आ, कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं कि भाई आज को सब अंबानी होते, तो भाई पहली बात तो बता देता हूँ कि ये लोग जितने भी हैं ये अंबानी नहीं है, लेकिन ये खुद में बेस्ट है। तुमको अंबानी क्यों बनना समझ नहीं आ रहा। अंबानी के पास पैसा है क्योंकि भाई उसने बिजनेस कंटिन्यूसली किया है, प्रैक्टिस कंटिन्यूसली की है अपने बिजनेस के लिए, और वो सीखता गया अपनी हर एक प्रॉब्लम से जो उसको फेस करना पड़ी है। हर एक प्रॉब्लम उसने फेस की, उसके एक्सपीरियंस से उसने सीखा और जो गलतियां नहीं करनी चाहिए वही गलतियां उसने नहीं की, और आज उसकी इतनी ज़्यादा इनकम है बिजनेस में। अब अगर मैं तुमको ये कहूँ कि यहाँ पे ये डेली के जो लोग हैं इतने सारे यहाँ पे फ्रॉम डिफरेंट कंट्रीज, ये इतना प्रॉफिट कैसे अर्न करते हैं, वो भी देखो यहाँ पे मैं बताता हूँ तुमको। देखो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी किसी के पास भी नहीं रहती, नाइन्टी परसेंट भी नहीं है, एट्टी परसेंट तक नहीं है अराउंड। यहाँ पे कितनी एक्यूरेसी है मैक्सिमम जो टॉप लीडर बोर्ड पे हैं उनकी एक्यूरेसी कितनी है यहाँ पे एक्यूरेसी भाई इनकी, यहाँ पे अगर तुम टोटल लो और एवरेज ले लो, जैसे यहाँ पे थर्टी टू ट्रेड्स ली इस बंदे ने सोलह, तो सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू, ओके, तो फिफ्टी परसेंट एक्यूरेसी के साथ ये थ्री थाउजेंड डॉलर अर्न कर सकता है एक दिन में। तुम क्यों नहीं कर सकते मुझे ये समझ नहीं आ रही, क्योंकि भाई तुम्हारे पास अमाउंट कम है और तुमको रिस्क मैनेजमेंट, मनी मैनेजमेंट बिल्कुल नहीं आता, जो तुमको किसी ने नहीं बताया अभी तक। और फिर आते हैं स्ट्रैटेजी के ऊपर। अब स्ट्रैटेजी के नाम पे तो तुमको इतना ही पता है कि भाई स्ट्रैटेजी कोई भी काम नहीं करती, अभी तक यही बताया हुआ। मैं एग्री हूँ क्योंकि मैंने ही बताया हुआ स्ट्रैटेजी हर जगह काम नहीं करती, हर एक स्ट्रैटेजी हर जगह पे एप्लीकेबल नहीं हो सकती। अगर मैं इस स्ट्रेटेजी को बता रहा हूँ तो इसके पीछे का कोई रीज़न है। अब देखो यहाँ पे मैंने यूज़ क्या किया है जिगजैग चैनल्स लक्स अल्गो, इसको Tradingview में जाके अप्लाई कर दो। अगर Tradingview तुम्हारे पास लैपटॉप पे नहीं है तो तुम मोबाइल में भी कर सकते हो, इतना तुमको पता होना चाहिए। अब ये देखो यहाँ पे ये इंडिकेटर तुमको एक तो सबसे पहले तुम्हारा पोटेंशियल रेजिस्टेंस और सपोर्ट खुद बना के देगा जहाँ पे तुमको ट्रेड करनी रहेगी। ओके, मान लो ये तो बाद में ट्रेड लगा, अगर तुम्हारे पास अगर पहले से भी रहता, अगर ये फर्स्ट रेजिस्टेंस लेता, सॉरी ये गलत ड्रॉ हो गया, अगर फर्स्ट रेजिस्टेंस लेता तो ये इस लेवल का था। ओके, जैसे क्रॉस आउट किया अपवर्ड पे एक दो ट्रेड लो, अगर रिटेस्ट लेता है तो ठीक, अदरवाइज एक पर्टिकुलर पॉइंट पे रेजिस्टेंस फिर से सेट कर दो। देखो जैसे यहाँ पे रेजिस्टेंस था मार्केट पे, तुमको पता होना चाहिए कि इसी के बाद मार्केट चेंज होगा, इतना तो तुमको पता होगा अगर सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की क्लास समझी होगी। तो जिगजैग तुमको आसान कर रहा है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लगाने में, और वो तुमको अपने हिसाब से सेट करना ही रहेगा। अगर तुम नहीं कर पा रहे हो भाई गलती तुम्हारी है, क्योंकि तुमने सीखा ही कुछ नहीं है अभी तक। ओके, तो यहाँ पे ओके 28 ड्राइंग्स कर देते हैं कैंसिल, और फिर आ जाते हैं अभी इंडिकेटर पे। अभी क्या था हमने बताया हुआ, zigzag channels lux algo. Okay, यहाँ पे बहुत सारे हैं। यहाँ पे अगर फिबोनाची लेवल्स भी देखोगे तुम, अगर तुमको यहाँ पे दे देते हैं लक्स अल्गो को, चलो हाइड कर देते हैं और फिबोनाची अल्गो दे देते हैं, तो यहाँ पे भी काफ़ी चीज़ें हैं समझने को, लेकिन तुमको बिल्कुल समझ नहीं आने वाली है। तुमको पता है और मुझे पता है क्यों कितने पानी में तुम लोग हो, इसलिए जिगजैग चैनल बढ़िया है। और अगर तुमको नहीं आ रहा पसंद तो भाई तुम्हारी गलती है, अब इस पे मैं कुछ नहीं कर सकता। अब यहाँ का सपोर्ट इस लेवल का दिया हुआ है, तो सपोर्ट पे ट्रेड यहाँ पे है। अगर इसको क्रॉस आउट करके नेक्स्ट कैंडल दे रहा है ये, देन शिफ्ट हो जाओ, चेंज कर दो। जैसे यहाँ से अगर मान लो, अब मैं भाई तुमको पास्ट पे बता रहा हूँ जो कि कोई नहीं बताने वाला, ओके पास्ट पे बताने वाला हूँ। सी सपोर्ट ये रहा मेन, इसको क्रॉस आउट कहाँ से किया, यहाँ से। मार्केट ने रेजिस्ट यहाँ से लिया स्टार्ट, देन मार्केट इसी रेजिस्टेंस से कभी ऊपर जा ही नहीं पाया और यहाँ से फिर से इतना नीचे। ओके, वैसे ही यहाँ से रेजिस्टेंस क्रॉस आउट करके अगर तुमको इंडिकेशन दे देता, मिल जाता है तुमको कंफर्मेशन पॉइंट, तो यहाँ से अपवर्ड एक्शन पे ले लो। इससे बढ़िया स्ट्रेटेजी आई डोंट थिंक कि कोई तुमको रिकमेंड करने वाला है या बताने वाला है। अभी मार्केट स्टॉप है तो तुमको कोई और करेंसी पे भी मैं इसका लाइव प्रूफ बता देता हूँ, क्योंकि तुम लोगों को भाई प्रूफ चाहिए रहता है और वो प्रोवाइड मैं करवा रहा हूँ, ठीक है। तो अब देखो मार्केट सबसे पहले यहाँ पे उस करेंसी में सपोर्ट काफी नीचे था, इस पे ऊपर क्यों है, क्योंकि यहाँ पे भाई डाउनवर्ड एक्शन पे मूवमेंट काफी ज्यादा कम है, सॉरी डाउन पे ज़्यादा मूवमेंट नहीं है यहाँ पे, डाउन पे मूवमेंट यहाँ पे थी, तभी ये थोड़ा बड़ा गैप इनके बीच सपोर्ट और मिडल सपोर्ट के बीच रह गया। ओके, मेन जिगजैग और सपोर्ट के बीच ये सपोर्ट रहा आपका और ये मेन जिगजैग है और ये आपका रेजिस्टेंस पॉइंट। ओके, तो अब आते हैं यहाँ पे। अब मान लो ये सपोर्ट लिया, अब यहाँ से डाउन कब लिया मार्केट ने, अब तुमको ये भी जानना रहेगा क्योंकि एक्चुअल में इस पॉइंट पे है तो तुम यहाँ से ले लो यार, जैसे यहाँ से है तो तुम यहाँ से इसको इस पॉइंट तक ले लो। फिर यहाँ से कंफर्मेशन पे रुकना है हमेशा, जब भी मार्केट इसको क्रॉस आउट करेगा कंफर्मेशन लेना है रेजिस्टेंस पे, ठीक है, सीधा ट्रेड नहीं लेना। अगर वेट कर लोगे तो तुम्हारा प्रॉफिट इतना निकल जाएगा धीरे धीरे। देखो इस रेजिस्टेंस को कभी ब्रेक कर ही नहीं पाया, मार्केट गिर गया है आगे। अब अब मार्केट रेजिस्टेंस पे है, रेजिस्टेंस अगर इसका ब्रेकआउट हुआ, जैसे यहाँ पे इसका रेजिस्टेंस ब्रेकआउट हुआ, अब मैं रेजिस्टेंस पे भी बता रहा हूँ, अभी तक सपोर्ट बताया ना, अभी रेजिस्टेंस पे भी बताऊंगा। अगर तुम सोच रहे होगे कि भाई सिर्फ और सिर्फ तुमको खाली ज्ञान दे रहे हैं हम, तो भाई नहीं दे रहे हैं, सॉरी, क्योंकि हम ज्ञान देने यहाँ पे नहीं आए। तो यहाँ पे यार ट्रेंड लाइन करते हैं सिलेक्ट, तो ये ये रेजिस्टेंस आपका पहले से बना हुआ था। ओके ओ ओके फाइनली। तो यहाँ पे ट्रेड क्यों लेना सबसे पहले, अगर तुमको सपोर्ट दिख रहा है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे तो तो ट्रेड ले सकते हो यहाँ पे, otherwise wait for the signal confirmation, इसके पास रुको। ओके, अब इसके पास रुक रहे हो तुम, ओके डन। अगर ये कंफर्म हो गया तो जैसे ही इसको ब्रेकआउट करता मार्केट, यहाँ से ट्रेंड बिल्कुल शिफ्ट हो जाएगा, यहीं से ये सपोर्ट रहा, इस सपोर्ट पे अभी तक मार्केट पहुंच ही नहीं पाया है। और एक्चुअल में अगर तुम मार्केट का ट्रेंड देखोगे यूरो यूएसडी का, तो अभी न्यूट्रल है, ना ज़्यादा हाई है ना लो है ज़्यादा। तो इस बेसिस पे तुम काफ़ी सही से ट्रेड ले सकते हो अगर तुमको ट्रेड लेना है। अगर तुमको समझ आया तो कमेंट कर दो, अगर नहीं आया बिल्कुल फिर भी कमेंट कर दो। नेक्स्ट वीडियो एक और आएगी इसी के ऊपर, अगर नहीं समझ आया लाइव मार्केट पे तुमको इसी चीज़ के ऊपर एक बढ़िया सा ट्रेड लेके दिखाएंगे और बताएंगे कि भाई कितना तुम पानी में हो और कितना नहीं हो, और तुमको समझ आया नहीं आया उस पर लग जाएगा पता। और किसी को भी ज़्यादा चुल मची हो प्रॉफिट करने की तो यहाँ आके कर लो, ठीक है। ब्रोकर अच्छा है, बाकी सब कुछ अच्छा है, विड्रॉ मिल जाता है, डिपॉजिट इजीली हो जाता है, और इससे बड़ा और क्या चाहिए। अगर तुमको बोलूँ कि अब फ्री में मिलेगा सब कुछ यहाँ पे, ये तो पॉसिबल नहीं होने वाला। और ऐसा नहीं है कि ये बांट रहे हैं पैसे तुम सबको, कुछ भी ऐसा कुछ नहीं है, कोई भी ब्रोकर पैसे नहीं देने वाला तुमको फ्री में। यहाँ पे ट्रेड करो, विन करो, लेके जाओ, कोई भी रोकेगा नहीं। और नेक्स्ट चीज़, नीचे लिंक पड़े हुए हैं, जिसको ज्वाइन करना है करे, ना करना है मरवाते रहे भाई, इससे मेरे को बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ता। जो सपोर्टर है वो करेंगे और जो हेटर्स हैं उनका तो काम ही वही है। अगर तुमने अभी तक सपोर्ट नहीं किया तो नीचे जाके सपोर्ट कर लो, सपोर्ट के नाम पे कुछ भी नहीं है, डिस्क्रिप्शन पे जाके तुमको ज्वाइन कर देना quotex. और इसके बाद स्ट्रेटजी समझ आई उसके बारे में कमेंट लिख देना है और सपोर्ट किया या नहीं उसके बारे में भी बता देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, be safe guys and be aware.